हेलो बच्चों, वेलकम टू PVRstudy. आप सबको पता है कि शाम को छः बजे और सुबह आठ बजे आपकी CLASS9th की मैथ चलती है। शाम को छः बजे PVRstudy इलाहाबाद चैनल पर और सुबह आठ बजे PVRstudy इला थ्री पॉइंट जीरो चैनल पर, ठीक है। तो बच्चों एक्सरसाइज 12.3 आपका चल रहा है, नहीं नहीं 12.2 चल रहा है अभी। 12.2 में क्वेश्चन नंबर 3 चलेगा आज, ठीक है। 3 के बाद 4 5 6 सब हम आपको करवाएंगे। इसमें जितने भी क्वेश्चन हैं, ज़्यादा क्वेश्चन इस एक्सरसाइज में वैसे है नहीं। 12.2 में कुल 9 क्वेश्चन है, 9 में से ये 3 वाला चल रहा है। कह रहा कि राधा ने एक रंगीन कागज से एक हवाई जहाज का चित्र बनाया। आपने बचपन में हवाई जहाज उड़ाया है कि नहीं कागज का बना बना के, है ना? जैसा कि आकृति 12.15 में दिखाया गया है, प्रयोग किए गए कागज का कुल क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ये आपको फिगर दिख रहा है स्क्रीन पर, देखिए दिख रहा है ना। इसको समझने के लिए हम आपको एक रियल का फिगर दिखाएंगे, आप इसे समझिए। इनको हटाइए, देखिए ये एक चित्र है, एक जहाज है कागज का बनाई गई है, जिसमें नीचे की जो साइड है 2 सेंटीमीटर दी गई थी। आप इनका नामकरण कर सकते हो अपने हिसाब से, कुछ भी या ना करो। इनको अलग-अलग 5 भाग में बांटा गया है। ये आपका पहला भाग था, ये आपका यहाँ पे दूसरा भाग है, ये तीसरा भाग है, ये चौथा और ये पांचवा भाग है। 5 पार्ट में अलग-अलग बांटा गया, पांचों डिजाइन अलग-अलग है। देखो ये त्रिभुज के आकार का है, ये आपका समांतर चतुर्भुज जैसे लग रहा है, ये त्रिभुज है, ये त्रिभुज है, ये आपका आयत जैसे लग रहा है, जो भी है। हम्म, टोटल जितना भी कागज इसमें लगा सबका एरिया फाइंड करनी है। तो क्या करेंगे बच्चों, जितने भी भाग बने हैं सभी भाग का अलग-अलग एरिया निकालेंगे और जो सबका एरिया आ जाएगा जोड़ देंगे, वही टोटल कागज का एरिया होगा, है ना। देखिए पहले भाग का क्षेत्रफल बराबर, यहाँ पे हल लिखिए, हल पहले भाग का क्षेत्रफल बराबर क्या होगा। देखो आप सभी जानते हो बच्चा कि जो क्षेत्रफल का सूत्र होता है बहुत अच्छे से जानते हो, हाँ, अंडर रूट यस और S minus A, S minus B, S minus C, ये आपका फार्मूला होता है। देखो समझो, यस आ गया ना। आ, अब सवाल ये है कि इसमें यस कहाँ पे रखेंगे। देखो पहले भाग का क्षेत्रफल यानी हमें इसका एरिया निकालनी है। ये 5 सेंटीमीटर है, देख लो, ये भी 5 है और ये 1 सेंटीमीटर है, ठीक है। एक कैसे है, एक्चुअली क्या है, नीचे वाली साइड 1 सेंटीमीटर दी गई थी तो इसके आधार पे हम इसको भी 1 कह सकते हैं चूंकि ये बराबर है। तो पहले हम यस निकालेंगे, ठीक है। यस के लिए इधर साइड में आप कर लीजिए, यहाँ पे लिखिए अर्ध परिमाप, कहीं भी साइड में ऐसे कर लेना, S equal A plus B plus C upon two, ये फार्मूला होता है, तीनों साइड को जोड़ देते हैं तो दो साइड आपका 5 5 है, ग्यारह बटा दो होगा, इक्वल आपका फाइव पॉइंट फाइव होगा सेंटीमीटर, है ना। देखो भैया समझो, इनके नाम तो नहीं लिखे गए, चाहो तो आप नाम लिख लो, ए बी सी कुछ भी लिख लो। तो ये क्या आ गया, यस आ गया फाइव पॉइंट फाइव। अब पहली भुजा हम पाँच मान ले, दूसरी पाँच मान ले, तीसरी एक है, हाँ चलिए रखते हैं। तो यस का वैल्यू क्या रखोगे बाबू इसमें, फाइव पॉइंट फाइव रखते जाइए। यस की जगह पे फाइव पॉइंट फाइव, ब्रेकेट में फाइव पॉइंट फाइव माइनस फाइव, क्योंकि हम पहला वाला को पाँच माने हैं। फिर यस का मान फाइव पॉइंट फाइव, दूसरी भुजा का मान भी पाँच है। फिर यस का मान फाइव पॉइंट फाइव, तीसरी भुजा का मान एक है। ठीक है, क्लियर। हल करते चलिए दौड़ा दौड़ा के फटाफट इसको। देखिए ये फाइव पॉइंट फाइव अंडर रूट में ही रहेगा अभी। देखो भैया ये साढ़े पाँच है, इसमें से पाँच घटेगा तो जीरो पॉइंट फाइव बचेगा। इसका भी वही हाल है और ये आपका फोर पॉइंट फाइव बचेगा। इसमें एक काम मैं कर सकता हूँ, वो क्या है, अगर फाइव पॉइंट फाइव को हम ऐसे लिख दूँ, देखो इसमें शर्माना नहीं है, तेरा नाम धोखा रख दूँ तो नाराज होगी क्या, नहीं ना, समझो। फाइव पॉइंट फाइव को अगर हम इलेवन पॉइंट जीरो फाइव लिखें तो कोई दिक्कत नहीं ना। देखो इलेवन इंटू जीरो पॉइंट फाइव, ग्यारह पचे पचपन, एक अंक पर दशमलव लगेगा, फिर वही आ जाएगा, आएगा ना भाई। इसका गुणा करेंगे फिर यही आ जाएगा। यानी हम इसकी जगह पे टोटल इसकी जगह पे इतना लिख सकते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमें वर्गमूल निकालना है और आपके लिए कहानी हो जाएगी आसान। चलो देखो समझो, आगे समझो। अगला जीरो पॉइंट फाइव वैसे लिख लो, इनको इसी में निकाल लो लपेट के। ये जीरो पॉइंट फाइव दूसरा वैसे लिख लो, तीसरा वाला जीरो पॉइंट फाइव वैसे लिख लो। भैया देखो फोर पॉइंट फाइव को हम कुछ लिख सकते हैं तोड़ मरोड़ के, क्या लिख सकते हैं, three into three into zero point five, इसको भी हम लिख सकते हैं। चलो zero point five into three into three बोलो लिख सकते हैं, यानी हम तीन गुणा तीन गुणा जीरो दशमलव पाँच लिख सकते हैं, क्योंकि तीन त्रिका नौ पचे पैंतालीस और एक अंक पर दशमलव हो जाएगा फोर पॉइंट फाइव, यानी फोर पॉइंट फाइव की जगह पे हम इतना लिख सकते हैं। तो हमने क्या किया, इस फोर पॉइंट फाइव की जगह पे हमने इसको इतना पूरा लिख दिया, जीरो पॉइंट फाइव को मैंने पहले लिख दिया बस, ठीक है। इसलिए लिखा क्योंकि इसका ये पेयर बन जाएगा, ये देखो बन रहा है ना, ये तीन का भी बन रहा है, केवल ग्यारह का नहीं बन रहा है, तो ग्यारह अंदर में ही रह जाएगा, बाकी zero point five, zero point five से एक एक पाँच बाहर निकल जाएगा और एक तीन भी बाहर निकल जाएगा, ठीक है भैया, समझ रहे हो ना आप लोग। देखो यहाँ पे सीखने की कोशिश करो। तो देखो बाबू यहाँ पे समझो zero point five into zero point five ना, और इंटू तीन, तीन बाद में कर लेना, पचम पच्चीस, ये पच्चीस हो गया। लेकिन यहाँ पर एक अंक पर दशमलव था, यहाँ पर एक अंक पर, तो फाइनल में दो अंक पर दशमलव लगेगा जीरो पॉइंट टू फाइव। अब इसमें तीन से भी गुणा करना था, चूंकि इसमें से एक तीन भी बाहर आएगा, अब फाइनल में आपका ये बनेगा, देखो लिख देता हूँ।
भाई एक जोड़े से ज़ीरो पॉइंट पाँच बाहर आया, दूसरे जोड़े से ज़ीरो पॉइंट पाँच बाहर आया, तीसरे जोड़े से तीन बाहर आया और ये इलेवन अंदर में ही फंसा रह गया। हाँ? अब देखो ये इतना आया था इन दोनों का। तीन का भी इसी में गुणा कर दो बाबू तो पच्चीस तीन पचहत्तर होगा, दशमलव वही तीन अंक पे रहेगा। तो फाइनल में zero point seven five into under root eleven. अब अगर हम इलेवन का मान रख दें तो हमें मिल जाए सब कुछ जो मिलना चाहिए, लेकिन अंडर रूट इलेवन का मान हमें पता कहाँ होता है ऐसे आसानी से, करना पड़ेगा ना। चलो कर लो फिर, काहे को देर काहे को, चलो फटाफट देखो। वर्गमूल निकालना आता है, देखिए जैसे सोलह का वर्गमूल निकालते हो चार आता है ना, हाँ पच्चीस का वर्गमूल पाँच आता है ना, वैसे इसका three point three one something आएगा। आप वर्गमूल कर लेना भाग विधि से, तो ये थ्री पॉइंट थ्री वन आएगा, लगभग में आएगा, ये अप्रॉक्सीमेट, ठीक है, एकदम हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट वैल्यू नहीं है। तो आपका ये फाइनल में जो आंसर आ जाएगा टू पॉइंट फोर एट के समथिंग आएगा क्या, बताओ, मल्टीपल करो बताओ, यही आएगा ना सेंटीमीटर स्क्वायर। तो बाबू भैया आपका ये पहले भाग का क्षेत्रफल आ गया, इसे कहीं लिख लो, अभी बाद में काम लगेगा। फिर इसी तरह से हम दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा सबका निकालेंगे और सबका निकल जाएगा तो जोड़ देंगे और वो हमारा टोटल कागज़ का क्या हो जाएगा, एरिया हो जाएगा। जल्दी लिखिए, मिटाइए, मैं आगे बढ़ता हूँ, बहुत जल्दी करिए, फास्ट, वीडियो को रिज्यूम करके लिख लीजिए। इसमें दूसरा भाग देखिए फिगर में, दूसरे भाग का क्षेत्रफल देखो भैया बाबू, दूसरा भाग एक आयत है, एक रेक्टेंगल जैसे दिख रहा है ना, तो आयत का जो क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणे चौड़ाई होता है, इसकी लेंथ 6.5 सेंटीमीटर है, तो ये 6.5 है इंटू जो बुढ़ाट है इसकी यानी चौड़ाई है वन है, तो फाइनल में 6.5 ये सेंटीमीटर का स्क्वायर, ये आपका सेकंड भाग आ गया। इसी तरह से हम थर्ड भाग का भी एरिया निकालेंगे, फोर फाइव सबका निकालेंगे, लिख लो जल्दी से, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फट से आगे बढ़ें। अगला भाग लिखिए, तीसरे भाग का क्षेत्रफल बराबर। तीसरा वाला भाग आपको समझने लायक है, ये थोड़ा सा ज़्यादा समझने के लिए मांग रहा है, समझिए। तीसरा आपको कैसे लग रहा है, एक अजीब टाइप का लग रहा है, इसमें कुछ समझ में नहीं आ रहा ना आपको। इसमें एक काम कर सकते हो तीसरे वाले भाग में, आप इसको अगर यहाँ से मिला दो और इसको यहाँ से मिला दो तो आपको एक चीज़ मिलेगा, ये एक समबाहु त्रिभुज मिल रहा है, ये भी मिल रहा है, ये भी, यानी आपको इसमें तीन इक्वालेटरल ट्रायंगल मिल रहे हैं। बोलो बन गए ना, ये समबाहु त्रिभुज चारों तरफ बराबर, इसमें चारों तरफ बराबर, इसमें भी मिल रहा है ना। तो हम इसको कह सकते हैं थ्री इंटू थ्री इंटू क्या, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, ठीक है, समबाहु यानी इक्वालेटरल ट्रायंगल का एरिया, त्रिभुज का क्षेत्रफल, ये रख दो फटाफट। तो देखो भैया थ्री ऐसे ही रहेगा, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल root three upon four into भुजा का स्क्वायर होता है, यानी साइड का स्क्वायर, ये होता है ना बाबू, होता है ना। चलो three into root three upon four into side, देखो इसमें एक्चुअली ये क्या है, वन सेंटीमीटर है ना, तो अगर ये वन है तो मुझे लगता है सब चारों तरफ वन होगा कि नहीं, भाई कुछ कोशिश करके बताओ, अगर समबाहु है तो क्या होगा? वन ही होगा ना। अगर ये वन है, ज़ाहिर सी बात है, ये भी वन होगा, ये भी वन, यानी सारी साइड क्या होंगी? वन वन सेंटीमीटर होंगी। तो ये वन का स्क्वायर है का तो डायरेक्ट कोई अंतर तो आएगा नहीं। देखो अंडर रूट तीन का जो वैल्यू है वो दिया होता है, अक्सर आपने देखा होगा one point seven three upon four, one का तो कोई इफेक्ट पड़ेगा नहीं स्क्वायर करने पर। तो देखो बच्चों साथियों, इनका आप क्या करोगे, हल करोगे तो ये फाइव पॉइंट वन नाइन आएगा लगभग। गुणा करके देख लो, पाँच तिया पंद्रह, पाँच हासिल एक, पाँच सते पैंतीस एक छत्तीस, हासिल तीन, पाँच एक कम पाँच तीन आठ। मल्टीपल करके देखो एक बार, लेकिन ये तीन से गुणा हो रहा है, पाँच से कहाँ हो रहा है? थ्री थ्री जा नाइन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और थ्री वन जा three two five, two digit पे पॉइंट अपान फोर। फाइनल में इनको कर लो तो one point two nine centimetre आएगा बेटा, one point two nine centimetre का स्क्वायर। ये आपका तीसरे भाग का क्षेत्रफल आ गया। अब देखो अगर तुम यहाँ ध्यान दो, चौथे और पांचवें भाग दोनों एक ही जैसे लग रहे हैं, इनमें सब कुछ इक्वल दिया है। इसमें देखने में आपको थोड़ा इसमें छोटा बड़ा का अंतर लग रहा है, बट ये किताब में दोनों भाग बराबर दिया है। तीन भाग हो गया, एक बार फिर से क्वेश्चन देख लो एक बार, फिर हम इसको भी करवा देते हैं। क्वेश्चन देखो, कह रहा था राधा ने एक रंगीन कागज से हवाई जहाज का चित्र बनाया था, जैसा कि इस फिगर में दिख रहा है, तो कुल प्रयोग किए गए कागज का एरिया आपको फाइंड करना है। देखो बाबू, अगर फिगर में आप फोर और फाइव पार्ट देखो तो एक जैसे बना है पूरा पूरा, ये दोनों एक जैसे है, ठीक है। तो अब क्या लिखोगे, लिखो आगे लिखो फट से नेक्स्ट लिखो, चौथे और पांचवें भाग का क्षेत्रफल बराबर, ऊपर ही मिटा के लिखेंगे, चौथे और पांचवें भाग का क्षेत्रफल बराबर, चौथे और पांचवें भाग का क्षेत्रफल बराबर लिख लिया आपने। फोर एंड फाइव पार्ट का एरिया इक्वल, इसको थोड़ा छोटा लिखेंगे तो बेहतर आपको दिखेगा, यहाँ मैंने लिख दिया ये फोर एंड फाइव भाग का एरिया इक्वल। देखो बाबू ये आपका एक राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है, समकोण त्रिभुज बन रहा है, नाइन्टी बन रहा है इस पे, यहाँ पे देखो ये भी नाइन्टी बन रहा है ना। तो समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई, यानी बेस इंटू हाइट होता है ना, ठीक है, okay. One upon two base, base इसमें क्या है, दिख रहा है आपको कुछ? सिक्स सेंटीमीटर दिया ना बेस, ये सिक्स सेंटीमीटर दिया था। हाइट कितनी है, वन पॉइंट फाइव है, कुछ और है भाई, सिंपल है। ये बेस था आपका, ये हाइट थी वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, तो ये वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, इनको आप फाइव डिवाइड करोगे थ्री आएगा, थ्री का इसमें मल्टीपल करोगे तो ये फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का स्क्वायर। ये आपका कौन सा आ गया, फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर। अभी तक क्या आया, सुनो पहले, यहाँ सुनो, ये अभी जो एरिया आया है वो सही है, सब कुछ ठीक है। चार और पाँच दोनों का हमें करना था, लेकिन अभी एक का एरिया आया है और चूंकि दोनों भाग बराबर है, सब कुछ सेम है, तो इनको हम डबल कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे लिखिए, चूंकि चौथे व पांचवें दोनों भाग का निकालना था इसलिए इसे हम डबल कर देंगे, ठीक है। नीचे लिखिए, इसलिए चौथे व पांचवें भाग का क्षेत्रफल equal to into four point five. तो देखो बेटा आपका ये नाइन पॉइंट जीरो सेंटीमीटर का स्क्वायर आ जाएगा, ये दोनों का आ गया, ठीक है। क्योंकि हमें पूरे, नीचे लिख लो, लिखो, क्योंकि हमें पूरे जहाज का क्षेत्रफल निकालना है, क्योंकि हमें पूरे जहाज का क्षेत्रफल निकालना है, अतः हम सभी पांचों भाग का क्षेत्रफल निकालकर उन्हें जोड़ देंगे। अतः हम सभी पांचों भाग का क्षेत्रफल निकालकर उन्हें जोड़ देंगे, ठीक है। तो नीचे लिखिए, एक बार फिर से लिखिए, जहाज में प्रयुक्त कुल कागज का क्षेत्रफल बराबर, सब जोड़ देंगे जितना भी दिया है बच्चा, फटाफट ऐड कर लो जल्दी से। पहले भाग का अभी आया था, पहले भाग का एरिया 2.48 आया था, नहीं मिल रहा देख लो पीछे पलट के। हम्म, दूसरे भाग का बाबू 4.50 आया था। तीसरे भाग का एरिया अगर तुम देखना चाहो तो 1.29 आया था, और चौथे भाग का अगर एरिया देखो तो 9 सेंटीमीटर आया था। आया था ना? फटाफट बताओ मुझे, यही आया था ना? इनको क्या करोगे, सबको जोड़ डालो तो 19.27 सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा लगभग में, अप्रोक्सीमेट आएगा, बिकॉज ये लगभग में या अप्रोक्सीमेट इसलिए आएगा क्योंकि जो रूट के वैल्यू हमने कई जगह पुट किए हैं वो एक्चुअली में हंड्रेड परसेंट नहीं है, ठीक है, करेक्ट, क्योंकि कोई भी जो नॉट परफेक्ट स्क्वायर या नॉट परफेक्ट क्यूब नंबर है उनका वर्गमूल या घनमूल अगर एकदम हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट सही निकालोगे तो बहुत टाइम लगेगा, बहुत लंबा हो जाएगा, तो वो लगभग में लिखा जाता है, अप्रॉक्सीमेट लिखा जाता है। इस तरह से बच्चा आपका ये क्वेश्चन खत्म हो गया। किसी को कुछ भी डाउट है तो बताओ। अगली क्लास के लिए इंतजार करिएगा, फिर बहुत जल्दी ही अगली क्लास आ रही है आपके लिए, और इस क्लास को शेयर जरूर करिएगा दोस्तों में, ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें जिससे कि सबको लाभ मिल सके। कुछ भी कहना है कमेंट करिए, मैं पूरा क्वेश्चन स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, स्क्रीनशॉट लीजिए, फट से आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत जल्दी।